नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है सभी सरकारी कर्मचारियों, पेंशन भोगियों के एकमात्र भरोसेमंद YouTube channel government employees welfare की नई और फ्रेश वीडियो में। EPS 95 pension भोगियों के लिए सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ऐसे होगी पेंशन की गणना। देखिए पेंशन कैलकुलेट करने का live demo, पूरी और सही जानकारी के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों मित्रों के साथ में भी शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में जो घंटे का बटन है उसे भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहेगी। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि EPS 95 pension भोगियों के लिए केरल हाईकोर्ट ने अपने फैसले में फिर से पेंशन की गणना का आधार रिटायरमेंट से पहले के एक साल को बना दिया है और पाँच साल वाली बाध्यता को ख़त्म कर दिया है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं किस प्रकार आपकी पेंशन कैलकुलेट होगी केरल हाईकोर्ट के ऐतिहासिक फैसले के बाद। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं पेंशन गणना का नया फॉर्मूला। माना कि किसी पेंशन भोगी की 33 वर्ष की नौकरी के बाद 2029 में सेवानिवृत्ति होगा और यदि उसका मासिक वेतन मूल वेतन प्लस महंगाई भत्ता प्लस रिटेंशन बोनस पचास हज़ार रुपये हो तो। तो दोस्तों जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं 33 वर्ष प्लस दो बोनस वर्ष को यहाँ पे ऐड किया गया है और इन दोनों को आपको इंटू करना है पचास हज़ार से, जो इसमें मूल वेतन महंगाई भत्ता प्लस रिटेंशन बोनस को ऐड किया गया है। और इसके बाद में इसमें आपको सत्तर का भाग दे देना है, आपका जितना पेंशन कैलकुलेट होगा वो आ जाएगा, यानी कि पच्चीस हज़ार रुपये प्रति माह आ जाएगा। तो दोस्तों इसी फॉर्मूले के आधार पर आपने कितने वर्ष नौकरी की है प्लस इसमें आपको बोनस वर्ष ऐड करना है और इसके बाद में आपको इंटू कर देना है आपने जो अंतिम वेतन लिया था उससे, और इसको सत्तर में भाग दे देना है, आपका कितना पेंशन होता है वो कैलकुलेट होके आ जाएगा। तो दोस्तों इसी प्रकार सुप्रीम कोर्ट के आदेश से पहले तक यह व्यवस्था थी जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस फॉर्मूले से पेंशन को कैलकुलेट किया जाता था, लेकिन अब आपको मैंने जो अभी बताया है उस फॉर्मूले से आपकी पेंशन को कैलकुलेट करना है जो आपकी सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद होगी। तो दोस्तों अगर इसके बाद भी कोई परेशानी आती है तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपना ओपिनियन ज़रूर दें और वीडियो को लाइक करना भी ना भूलें। इसी के साथ जय हिंद जय भारत। आपका दिन बहुत ही ज़्यादा शुभ रहे।